आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे यहाँ पर निफ्टी का क्या कारोबार रहेगा, सेंसेक्स और निफ्टी में क्या सोमवार को तेजी कायम रहेगी, अक्टूबर 12 का क्या प्लान करना चाहिए आपको, विद लेवल्स बताएंगे। निफ्टी के फ्यूचर में आप काम कर सकते हैं अगर करते हैं तो, और इस तरह से आप अपनी स्ट्रेटजी बना सकते हैं आगे आने वाले हफ्ते के लिए। थोड़ा सा क्रूशियल हफ्ता रहेगा, दो तीन फैक्टर हैं जो आपको कंसिडर करने हैं आने वाले हफ्ते में, और पर्टिकुलरली मंडे में अब आरबीआई की जो पॉलिसी अनाउंस हो गई है उसका फर्दर रिएक्शन अपवर्ड मूवमेंट जल्दी रहेगा कि नहीं रहेगा। पहले चलकर फ्राइडे का कारोबार देखते हैं। तो अगर फ्राइडे को देखें, 10 बजे के आसपास आरबीआई की कार्रवाई शुरू हुई थी, तो वहां पर 11,850 के आसपास निफ्टी चल रहा था, और जैसे ही कारोबार खत्म हुआ तो ये करीब करीब 11,885 तक चला गया। पर उसके बाद उसने मार्केट ने जो तेजी दिखाई है तो देखिए आखिर में जाते हुए 11,938 तक गया है, जो कि एक बहुत अच्छा साइन है। आरबीआई की पॉलिसी को बहुत थम्स अप दिया है, जहां पर गवर्नमेंट अब स्टिमुलस नहीं दे सकती है, उसके चलते हुए उन्होंने अपना तरकश में से एक तीर निकाला है, जिसके चलते हुए रियल्टी सेक्टर को उन्होंने स्पेशलाइज सेक्टर बनाया है, कंस्ट्रक्शन सेक्टर को, और जो भी एनबीएफसी कंपनीज हैं या फिर जो भी बैंक रिलेटेड कंपनीज हैं उनको स्पेशल असिस्टेंस मिलेगी अगर वो इसके लिए लोन प्रोवाइड करेंगे। तो इस सब के चलते हुए ये बहुत ही अच्छी खबर है आगे आने वाले टाइम के लिए। बैंकिंग सेक्टर को पॉजिटिव व्यू दिखाई देगा इस खबर से। तो हो सकता है मंडे को थोड़ा सा पॉजिटिव मोमेंटम कंटिन्यू रहे, जैसा यहाँ पर कंटिन्यू रहा है आपका फ्राइडे के दिन के आफ्टरनून के बाद। तो अगर निफ्टी का हम फ्राइडे का देखें कारोबार, तो Wipro, ICICI bank, Axis bank, SBI, HDFC, सारे के सारे तेजी वाले स्टॉक जो थे वो बैंकिंग सेक्टर के थे। टॉप 5 गिनने से 4 बैंकिंग सेक्टर के थे। तो आपको क्लियर कट पता लग जाएगा कि बैंक सेक्टर, आईसीआईसीआई बैंक फिर से 400 के ऊपर पहुंच गया, जो कि बहुत अच्छा साइन है। एसबीआई बैंक 200 के आसपास पहुंच गया, जो भी अच्छा साइन है। तो ये सब दिग्गज बैंक हैं, दिग्गज काम करते हैं, और इनके चलते हुए आगे आने वाले समय में लग रहा है कि मार्केट रिकवर करेगा, इकोनॉमी रिकवर करेगी, तो मार्केट भी ऊपर चलेगा यहाँ से। तो ये बहुत अच्छा साइन बन रहा है कि तेजी का दुख, तेजी का दौर चलने लगेगा। देखिए दोस्तों, हमने अपने चैनल पर पहले ही बताया था कि जब अक्टूबर मंथ शुरू हुआ था तो उसके टाइम पे हमने आपको बताया था कि अक्टूबर की सीरीज एक बहुत पॉजिटिव नोट पे हुई है, तो वो बहुत अच्छा संकेत था, और हमने कहा था अक्टूबर मंथ पॉजिटिव जाएगा। तो देखिए यहाँ से जब इसने यहाँ पर शाम के टाइम अगर क्लोज किया है तो 11,020 के आसपास आप खरीद सकते थे, और अब देखिए करीब करीब 11,920, 900 पॉइंट का फायदा मिला है आपको सिर्फ और सिर्फ 70% प्रोबेबल केस के। एक कोई टेक्निकल चार्ट नहीं, कोई कुछ नहीं, just based on pure experience knowledge हमने यहाँ पे बोला था कि यहाँ पे लॉन्ग जाएंगे, और देखिए अभी आपको 900 मिल गया है। We still have our long positions hold as is, but आपको ध्यान रखना है कि जो हमारी इंट्राडे पोजीशन है वो अलग रहती है और हमारे जो स्टॉक के लॉन्ग पोजीशन रहती है वो अलग रहती है। तो हमने यहाँ पर बहुत अच्छा तेजी का रुख खेला था, वो हमारी पोजीशन अभी भी एज it is है।
अब इसका स्टॉप लॉस क्या रहेगा, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। जैसे सितंबर का मंथ एक नीचे गया था, पहले बड़ी कैंडल से शुरू हुआ तो कंटिन्यूअसली उसने फॉल नीचे किया। हमारा इसका स्टॉप लॉस करीब करीब 11,900 के आसपास जब हमने सितंबर में शॉर्ट किया था। अब हमने यहाँ पे लॉन्ग किया है तो हमारा टेलर्ड स्टॉप लॉस चल रहा है और जिसकी वैल्यू अभी करीब करीब ग्यारह हज़ार साढ़े चार सौ के आसपास है हमारे स्टॉप लॉस के। अब अगर सुपर ट्रेंड के बेसिस पर देखें तो सुपर ट्रेंड ने क्लियर कट एक बाय सिग्नल जनरेट किया है जो आगे आने वाले टाइम के लिए थोड़ा सा पॉजिटिव मोमेंटम कंटिन्यू रखेगा यहाँ से स्टॉक के रेफरेंस में देखा जाए तो। तो जैसा आपने देखा अक्टूबर नाइन्थ को bulls were in full control और बियर्स अपनी दुम दबा के भागे हुए थे, बैलों ने अपना पूरा बल दिखाया और अक्टूबर 12 को भी उम्मीद है कि थोड़ा सा पॉजिटिव रुख रखेंगे ये लोग यहाँ से। अब निफ्टी का एनालिसिस तो करंटली हमने कर लिया है, कुछ और टेक्निकल पैरामीटर पर देखेंगे कि क्या ये ओवरबोर्ड जोन में तो नहीं आ गया। अब देखिए जरा यहाँ पर बुलिंजर बैंड के बेसिस पर बैंड एक्सपेंड हो गया है और ये बैंड के अंदर ही है, तो अभी एक दो दिन और हो सकता है थोड़ा चले या फिर यहाँ से ही वो नीचे चला जाए, depends on lot of factors. जैसा भी होगा we will watch a close eye और उसके बाद में हम देखेंगे कि आगे की क्या प्रक्रिया हो सकती है यहाँ से। अब अगर हम ऑप्शन चेन का एनालिसिस करें जिसकी सहायता से आप बता सकते हैं कि आगे की क्या प्रक्रिया होगी, तो निफ्टी की अगर ऑप्शन चेन देखें, this is a weekly expiry chain, तो इसमें पता लगेगा कि कहाँ रेजिस्टेंस है सबसे ज्यादा। तो अगर देखें कि 12,500 पर सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट खुला हुआ है, अभी यहाँ पर खड़ा ओपन इंटरेस्ट जो है 32 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है यहाँ पर, और यहीं पर इंटरेस्टिंगली सबसे ज्यादा कल ओपन इंटरेस्ट की राइटिंग भी हुई है। तो 11,000 की राइटिंग यहीं पे हुई है, 11 लाख की राइटिंग यहाँ पे हुई है और यहीं पे ही टोटल ओपन इंटरेस्ट भी 32 लाख के आसपास है, जो कि नियर टर्म में बोल रहा है कि अगर किसी वजह से 12,000 का लेवल टूटा तो 12,500 will be the next support. तो ये 12,000 एक क्रूशियल लेवल है, अगर ये टूटता है तो फिर आगे जाकर रेजिस्टेंस रहेगा वो 12,500 के आसपास रहेगा। तो क्लियर कट रेंज एक्सपेंशन हो गई है, पहले 12,000 की रेंज थी, अभी 12,500 की रेंज हो गई है। अब यहीं पे अगर आप देखें कि कौन से लेवल पर यहां पर सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है अभी, तो ओपन इंटरेस्ट जो खड़ा हुआ है अभी यहां पर वो है 11,700 पर। तो नियर टर्म में 11,700 एक बहुत बढ़िया इसका सपोर्ट की तरह से काम करेगा। 22 लाख का ओपन इंटरेस्ट इसमें खड़ा हुआ है। और इंटरेस्टिंग फैक्ट यह है दोस्तों कि जो सबसे ज्यादा राइटिंग हुई है आज पुट में वो हुई है 11,900 पे। इसका मतलब यह है कि बुल थोड़े से एग्रेसिव मूड में आ रहे हैं यहाँ पर, अगर वो एक बार तेजी दिखाने लगे तो फिर स्टॉप लॉस टूटेगा बारह सौ रुपए का और तेजी मार्केट ऊपर चलेगा। तो आपको थोड़ा सावधान होकर खेलना है क्योंकि दोनों तरफ से संभावनाएं हैं। बियर्स भी अपनी ग्राउंड नहीं छोड़ना चाहेंगे 1200 की और बुल्स अपनी 11,900 की या 11,700 की ग्राउंड को नहीं छोड़ना चाहेंगे। तो इसके चलते हुए अभी दोनों के बीच में जद्दोजहद चलेगी और देखते हैं कि क्या आगे की प्रक्रिया हो सकती है। तो ये एक, एक रेंज बन गई है जो आप अपने देख सकते हैं कि अब रेंज का थोड़ा सा एक्सपेंशन हो गया है। 11,700 लोअर रेंज और 12,500 अपर रेंज रहेगी निफ्टी की मंडे के दिन वाले वीक में जो शुरू हो रहा है हमारा। तो ये देखेंगे क्या होगा आगे आने वाले टाइम के लिए, पर अभी के लिए ये बहुत अच्छा इक्वेशन बन रहा है। अगर यहाँ पर मैकडी को देखें तो मैकडी ने क्लियर कट बाय सिग्नल दिया था यहाँ पर, और देखिए दोस्तों अगर आप मैकडी को भी फॉलो करते हैं तो 11,400 के आसपास आपने बाय कर लिया है, अभी 11,900 के आसपास चल रहा है। तो बहुत अच्छा मोमेंटम है जो आगे आने वाले टाइम के लिए यहाँ से कंटिन्यू हो सकता है, पॉजिटिव व्यू में आगे चलता रहे। तो ये एक अच्छा साइन है। आगे आने वाले टाइम में हमें लगता है कि मार्केट तेजी का रुख रखेगा, पर अगर ये थोड़ा सा रिट्रेस भी करता है तो वो हेल्दी रिट्रेसमेंट कहा जाएगा, that would not be called as a sell off. और अगर आप देखें यहाँ पर एक सबसे ईजी पैरामीटर है मीडियन प्राइस। हमने निफ्टी का मीडियन प्राइस का एवरेज निकाला जिससे नॉइज कैंसिल हो जाती है। तो देखिए ये 8400 से चलता higher low higher highs higher low बनाता गया और अभी ये करीब करीब 11300 के आसपास चल रहा है। ये लाइन चार्ट नहीं है दोस्तों, ये मीडियन प्राइस है, 11300 के आसपास अभी इसका मीडियन प्राइस चल रहा है। तो बहुत अच्छा इंडिकेटर है जो आप चाहें तो उसको डायरेक्शन बेस के ऊपर इसको अपने चार्ट पर यूज कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि आपकी प्रक्रिया क्या होगी इस स्टॉक में आगे निफ्टी में अगर आपको काम करना है तो आपकी क्या प्रक्रिया रहेगी। उससे पहले हम बता दें दोस्तों, दोस्तों हम निफ्टी और बैंक निफ्टी की फ्यूचर एंड ऑप्शन की एक्टिव इंट्राडे ट्रेड करते हैं और इसका चार्जेस है एट थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ। इसके साथ में आपको पोर्टफोलियो मैनेजमेंट भी मिलेगा। आप हमें चाहें तो हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं, we will share you the details. Please consult your financial adviser before investing in trading. अब दो की इंफॉर्मेशन बताएंगे जिसके आगे देखेंगे तो आरबीआई का आपने सुनी लिया है कि आरबीआई ने सारा का सारा अपना एक्टिव प्रोसेस जो शुरू करना था वो कर चुके हैं, जहां पर गवर्नमेंट अभी फर्दर स्टिमुलस नहीं दे सकती है, इसलिए आरबीआई गवर्नर ने अपनी अकोमोडेटिव स्टैंड की पॉलिसी रखी है कि अगर ज़रूरत हुई तो वो यहाँ पर अकोमोडेटिव एक्शन ले सकते हैं, फर्दर ज़रूरत पड़ी तो रेपो रेट को, रिवर्स रेपो रेट को डाउन कर सकते हैं। अभी के लिए रेपो रेट उन्होंने 4 पॉइंट का स्टडी रखा है और रिवर्स रेपो रेट 3.35 का स्टडी रखा है, जो कि एक अच्छा स्ट्रेटजी है। आगे आने वाले टाइम के लिए उनके पास कुछ एम्यूनेशन बचा रहेगा। अब आज इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमने क्या लेसन लर्न किया इस पर्टिकुलर सिचुएशन से फ्राइडे में। तो देखिए आरबीआई की पावर बहुत अनलिमिटेड होती है। देख जिस दिन आरबीआई की पॉलिसी आती है उस दिन आप डेफिनेटली शॉर्ट मत कीजिएगा कभी भी। और अगर पॉलिसी के बाद आपको लग रहा है कि पॉलिसी में कुछ भी पॉजिटिव नहीं है तभी मार्केट को देखिए, तब शॉर्ट कीजिए। अदरवाइज ज़्यादातर चांस ये होता है कि आरबीआई की पॉलिसी मार्केट को चीयर अप करती है और मार्केट ऊपर जाने के लिए तैयार हो जाता है। तो ये चीज़ का ध्यान रखिएगा हमेशा दोस्तों इस लेसन इस की के थ्रू आप। अब देखो तीन की फैक्टर्स हम बात करेंगे मंडे के लिए सेंसेक्स और निफ्टी में क्या क्या हो सकता है। सबसे पहली बात, आरबीआई की पॉलिसी का फर्दर एक्सटेंशन होने की उम्मीद है, इन द सेंस कि मार्केट ने जो डाइजेस्ट किया इन्फॉर्मेशन वीकेंड पे इसको सब लोग एनालाइज करेंगे, और जो एनबीएफसीज और बैंकिंग सेक्टर है अगर इसने पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया तो ये पॉजिटिव रहेगा आगे आने वाले टाइम के। तो बैंकिंग सेक्टर जो है वो की पॉइंट रहेगा। अगर आरबीआई की रैली फर्दर एक्सटेंड होनी है तो बैंकिंग सेक्टर से क्लियर दिखाई देगा, जैसे कल दिखाई दे रहा था वैसे ही बैंकिंग सेक्टर से आज भी दिखाई देगा। अब और क्या करना है आपको यहाँ पर देखिए, तो हो सकता है एक दूसरा ऑप्शन यह है कि अगर किसी वजह से बैंकिंग सेक्टर इतना चीयर अप फुल नहीं दिखाता है अगले कल के दिन के लिए, हो सकता है ओवरबोर्ड जोन में आ चुके हो, क्योंकि एचडीएफसी बैंक का हमने एक चार्ट एनालिसिस किया है, वो थोड़ा सा ओवरबोर्ड जोन में लग रहा है अभी यहाँ पर, तो इसकी वजह से हो सकता है थोड़ा कंसोलिडेशन करे और फिर ऊपर करे, जो कि एक अच्छा साइन होगा मार्केट के लिए। आप अगर थोड़ा लंबा चलते हैं तो थोड़ा थोड़ा रुक रुक कर आपको चलना चाहिए ताकि आप लॉन्ग रन में ज़्यादा लंबी डिस्टेंस दूर ट्रैवल कर सकें। तो देखिए, हमने अपनी पोजीशन जो इंट्राडे की पोजीशन है वो हमने एज it is close कर दी थी, क्योंकि हम लोगों को कोविड का पोजीशन अभी इतनी अच्छी नहीं है, इंडिया चाइना टेंशन भी अभी बनी हुई है, वहाँ से भी थोड़ा हो सकता है अगर बैड न्यूज़ आए तो ये स्टॉक मार्केट यहाँ पे नेगेटिव रिएक्शन देगा, और इंटरनेशनल मार्केट तो नेगेटिव बायस है ही है, तो उसके चलते हुए ये सब दिक्कत वाला काम रहेगा। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो एक बार लाइक बटन प्लीज़ ज़रूर दबाना। अब हम बात करेंगे कि क्या इसकी आपकी रणनीति होनी चाहिए आने वाले टाइम के लिए। तो दोस्तों देखो, दो तरीके हैं इसको खेलने के, आप लॉन्ग भी खेल सकते हैं और शॉर्ट भी खेल सकते हैं। अगर हम इसका डेली चार्ट निकालें यहाँ पर तो आपको बताएंगे, अगर मार्केट नेगेटिव खुलता है, देखिए दोस्तों ये आपको थोड़ा सा समझने वाली बात है, अगर मार्केट का आपको प्रेशर लग रहा है कि मार्केट थोड़ा सा नेगेटिव रहेगा तो आप यहाँ पर इसको सेल कर सकते हैं 11,900 के आसपास, अगर मार्केट इसके नीचे रहता है थोड़ी देर के लिए। और इसका जो स्टॉप लॉस रखेंगे 11,950 के आसपास का आप स्टॉप लॉस रखेंगे, ठीक है। और इसके बाद में अगर आपको टारगेट की बात करें तो टारगेट इसका करीब करीब 11,800 के आसपास का इसका टारगेट रहेगा हमारे हिसाब से। तो ये दो लेवल आप ध्यान रखना। अगर मार्केट नेगेटिव रिएक्ट करता है किसी भी न्यूज़ के बेसिस पर, जैसे चाइना की बॉर्डर में अभी टेंशन है, वहाँ पर डिस्कशन चल रहा है, तो उसके चलते हुए आप <coughs> सॉरी आप शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी कर सकते हैं 11,900 के आसपास, 11,800 का टारगेट रहेगा और स्टॉप लॉस रखिएगा 11,950 का। शॉर्ट टर्म के लिए ये इंट्राडे के लिए काफ़ी अच्छा पॉइंट्स है आपके पास में, फेवरेबल अगर आप इसको फॉलो करते हैं तो। और दूसरा तरीका यह है कि अगर मार्केट में बैंकिंग सेक्टर आपका पॉजिटिव चल रहा है तो आप शॉर्ट मत कीजिएगा, पर आपका लॉन्ग जा सकते हैं और आपका टारगेट होना चाहिए 11,950 के आसपास। तो दोनों तरीके से आप खेल सकते हैं जैसा आपका मार्केट का सेंटिमेंट है। दोस्तों, अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, मैं हम आपके बहुत आभारी हैं। वीडियो को लाइक कीजिएगा और आपके गूगल के सर्च प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली और साथ में जो आपकी यूट्यूब हिस्ट्री व्यूज़ हैं उसके बेसिस पर हमारे चैनल के चार वीडियो गूगल ने हमें रिकमेंड किए हैं। जो सबसे ऊपर लेफ्ट साइड में है that is one of our favourite one, seven mistakes to avoid in market. आप चाहें तो जो देखना है देख सकते हैं, but let us know your feedback to us so that we can improve the channel to help you better. जय हिंद, जय भारत, आपका दिन मंगलमय हो। बाय।